जाता है। नंबर पांच, उत्तरी शानक्सी खदान चीन। उत्तरी शानक्सी कोयला खदान चीन के शानक्सी प्रांत में स्थित एक सतही और भूमिगत कोयला खदान है। इसका स्वामित्व Shaanxi coal and chemical industry group के पास है। साल 2023 में इस खदान से अनुमानित 41.34 मिलियन टन कोयले का उत्पादन हुआ था। बर चार, कुसमुंडा खदान छत्तीसगढ़, भारत। कुसमुंडा कोयला खदान कोरबा, छत्तीसगढ़ में स्थित एक खुली खदान है। यह कोल इंडिया की सहायक company South Eastern Coalfields Limited द्वारा संचालित की जाती है। यह खदान कोरबा कोलफील्ड्स के दक्षिण मध्य भाग में है। इसकी क्षमता बासठ पॉइंट पांच मिलियन टन प्रतिवर्ष है। इस खदान में बिटुमिनस ग्रेड का कोयला निकाला जाता है। इस खदान का संचालन एक हज़ार नौ सौ उनासी में शुरू हुआ था। साल 2023-24 में इस खदान से 50 मिलियन टन कोयले का उत्पादन हुआ था। यह खदान 2036 तक चालू रहने की उम्मीद है। इस खदान में कोयला खनन के लिए सरफेस माइनर जैसी आधुनिक मशीनों का इस्तेमाल किया जाता है। इस खदान में ओवरबर्डन हटाने के लिए 240 टन डंपर, 42 क्यूबिक मीटर शॉवेल और वर्टिकल रिपर जैसी भारी मशीनें इस्तेमाल की जाती हैं। इस खदान में पर्यावरण हितैषी तकनीकों का इस्तेमाल किया जाता है। नंबर तीन, नॉर्थ एंटेलोप रोशेल खदान संयुक्त राज्य अमेरिका में स्थित है और दुनिया की सबसे बड़ी कोयला खदानों में से एक है। नॉर्थ एंटेलोप रोशेल कोयला खदान वायोमिंग के पाउडर रिवर बेसिन स्थित है। पीबॉडी एनर्जी ने साल एक हज़ार नौ सौ तिरासी में नॉर्थ एंटेलोप माइन और एक हज़ार नौ सौ चौरासी में रोशेल माइन खोली थी। साल एक हज़ार नौ सौ निन्यानवे में दोनों खदानों को मिला दिया गया था। साल 2011 में इस खदान ने एक महीने में 10 मिलियन शॉर्ट टन कोयले का उत्पादन किया था, जो उस समय का मासिक उत्पादन रिकॉर्ड था। नंबर दो, गेवरा खदान, छत्तीसगढ़, भारत। छत्तीसगढ़ राज्य के कोरबा जिले में स्थित ये दोनों खदानें प्रतिवर्ष 100 मिलियन टन से अधिक कोयला उत्पादित करती हैं, जो भारत के कुल कोयला उत्पादन का लगभग 10 परसेंट है। गेवरा ओपन कास्ट खदान की वार्षिक उत्पादन क्षमता 70 मिलियन टन है और इसने वित्त वर्ष 23-24 में उनसठ मिलियन टन कोयला उत्पादित किया। यह एक खुली खदान है। साल एक हज़ार नौ सौ इक्यासी में इसका उत्पादन शुरू हुआ था। यहां मुख्य रूप से बिटुमिनस ग्रेड कोयले का खनन होता है। गेवरा खदान की उत्पादन क्षमता 70 मिलियन टन है।
नंबर एक, ब्लैक थंडर खदान, अमेरिका की थंडर थर्मल कोयला खदान अमेरिका के व्योमिंग के दक्षिणी पाउडर नदी बेसिन में स्थित है, जिसे 1977 में खोला गया था और कई वर्षों तक यह दुनिया में सबसे बड़ा एकल कोयला प्रचालन था। यह विश्व की पहली कोयला खदान भी है जो एक अरब टन कोयला परिवहन करती है तथा अपने खदान जीवन के दौरान इसने तीन अरब टन से अधिक कोयला परिवहन किया है, जिसमें दुनिया में कोयले के सबसे बड़े भंडारों में से एक है। 2022 में खदान ने छह करोड़ इक्कीस लाख अस्सी हजार शॉर्ट टन कोयले का उत्पादन किया, जो व्योमिंग के कुल कोयला उत्पादन का 25 परसेंट।